अगर आप भी अचार खाने के शौकीन है तो एक बार हरी मिर्ची का अचार बना कर जरूर ट्राइ कीजिए अभी सर्दियों के मौसम में बाजार में अच्छे किस्म के मिर्ची मिल जाती है तो इससे आप एकदम तीखा चटपटा चटार के दार मिर्ची का अचार बनाएए और वो भी बिना धूप लगाए और सालों साल चलेगा तो इसे जरूर ट्राय कीजिएगा हरी मिर्ची का तीखा चटपटा अचार बनाने के लिए यहां मैंने लिया है 200 ग्राम हरी मिर्च इस अचार के लिए आपको डार्क ग्रीन वाली हरी मिर्ची ही लेना है इस तरह की इस मिर्ची का अचार कोई भी बना सकता है अगर आपके घर में धूप नहीं भी आती है तो भी इसे बनाकर लंबे समय के लिए स्टोर कर सकते हो अब हमें मिर्ची को बीच में से कट लगाना है तो उससे पहले आप हाथ में तेल लगा लेना खासकर अगर आप चाकू से कट कर रहे हो तो वैसे आप कैची से कट करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा एक तो मिर्ची को फटा-फट काट कर रेडी कर ले करते हैं सब्सक्राइब माना दो सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब यृंध में दोसमाल कर सकते हो राई दाल की जगह पर साथ ही डाल देंगे आदी छोटी चमच मंगरेला इन दोनों को हम पीसेंगे नहीं क्योंकि राई पहले से दरदरा कुटा हुआ है और मंगरेला को पीसने से कड़वा टेस्ट आता है इसलिए इसे साबूत ही डालेंगे अचार में तो इसे ड्राय रोष्ट कर लेना है बस मौइस्टर चला जाय इतना ही रोष्ट करना है बस इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं सेम पैन में डाल देंगे तीन बड़ा चमच सौफ सौफ और राई अचार की जान होती है इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है अचार में इसलिए इसकी मात्रा अधिक होती है अचार में साथ ही जाएगा एक छोटी चमच जीरा एक बड़ा चमच साबु धनिया आधी छोटी चमच मेथी दाना अब लो फ्लेम पर ही मसालों को हलका हलका ड्राय रोस्ट कर लेना है बस इसे हलका सा ड्राय रोस्ट करना है कि इससे मोईस्टर निकल जाए इतना ही ड्राय रोस्ट करना है अच्छी सी खुश्बू आने लगी है तो गैस को बंद कर देंगे अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं हलका थंडा होने देते हैं अब ले रहे हैं ग्राइंडिंग जार अब इस जार में डायरोस्ट किये हुए सौफ, धनिया, जीरा, मेथी को डाल देंगे अब इसको दरदरा सा पीस लेना है अगर आप कूट के डाल सकते हो तो कूट के डालो कूट के डालने से अचार के टेस्ट में चारचान लग जाते हैं मेरे पास कूटने वाला नहीं है तो मैं मिक्सी में पीस कर डाल रही हूँ ये देखिए पीस लिया है, दरदरा पीस लिया है अब जिस पैन में मसाले को भूना था उसी पैन में मैंने 100 ml सरसो का तेल लिया है और मेडियम फ्लेम पर रख दिया है गरम होने के लिए अब इस तेल को हमें धूमादार गरम करना है इससे होगा ये कि सरसो के तेल में एक स्ट्रॉंग फ्लेवर होता है एक स्ट्रॉंग खुस्बू होती है सरसो की वो निकल जाएगा अचार को सरसो के तेल में ही बनाए तो टेस्टी भी बनता है और जादा दिन तक टिकता भी है क्योंकि इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है साथ ही अचार में सही quantity में तेल होना जरूरी है क्योंकि तेल preservative का भी काम करता है तेल धुमाधार गरम हो गया है गैस को बंद कर देंगे और तेल को थंडा होने देंगे गरम तेल बिल्कुल भी नहीं डालना है जब तक तेल थंडा होता है तब तक अचार में मसाले मिक्स कर लेते हैं तो हरी मिर्ची में सबसे पहले डालेंगे राई दाल और मंग्रेला फिर जाएगा दरदरा पीसा हुआ सौफ धनिया जीरा मेथी दाना एक छोटी चमच हल्दी पाउडर अचार में नमक थोड़ा ज्यादा ही डाले तभी अचार अच्छा भी लगता है आदी छोटी चमच काला नमक इससे अचार और भी स्वाधिस्ट हो जाता है अब अचार को मार्केट जैसा कलर देने के लिए डालेंगे एक बड़ा चमच काश्मरी लाल मिर्ची पाउडर आप इसके बगएर भी अचार बना सकते हो इससे क्या है ना अचार को बढ़िया सा कलर आ जाता है अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह अ अच्छे से अचार को मिक्स करेंगे यह बहुत ही टेस्टी बनता है और आपने देखा बनाना तो बहुत ही आसान है इस तरह बीच में कट करने से देखिए मसाले अच्छे से कोट हो गये हैं अब इसमें जाएगा सीर का जोकी अचार को खराब होने से बचाएगा क्योंकि बढ़ियां preservative का काम करता है मैं यहां इस चमच से चार चमच विनेगर डाल रही हूँ आप कोई भी विनेगर डाल सकते हो जो आपके पास हो आपके पास विनेगर नहीं है तो आप उसकी जगह पर तीन निम्बू का रस डाल दीजिए साथी मिर्ची का जो तीखा पन है उसको भी बैलेंस कर देगा यह विनेगर यह वही वाइट विनेगर है जो हम Chinese food में डालते हैं अब इसे भी अच्छे से mix कर लेना है mix कर दिया है instant हरी मिर्ची का अचार ready है दो तीन दिन बाद आप देखोगे कि मिर्ची हलकी सी soft हो गई है और अगर आपके घर में धूप आती है तो दो तीन बार धूप लगा दीजिएगा फिर इसकी shelf life और बढ़ जाएगी सालों साल खराब नहीं होगा अब इसे store कर लेते हैं इसे आप कांच के जार में ही store करें जिससे अचार लंबे समय तब टिकते हैं इसे मैंने गरम पानी से धो कर फिर धूप में सुखा लिया है बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए अचार को भर कर इसे store कर लीजिए इसे आप जरूर ट्राइ कीजिए और अपने खाने का स्वात बढ़ाईए फ्रेंड्स आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग